स्किजोफ्रनिया डाइगनोसिस के बारे मैं यह वीडियो में बात्चीत करने माला हूं अई आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक गड़ेकर मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन दथा विसनमुक्ति तग्यों महाराष्ट मैं अकुला में प्रैक्टिस करता हू मांसिक लक्षन जब एका व्यक्ति को दिखाये देते हैं तो जब हमारे पास में कोई ul radio channels लेके आते हैं और फम् को यह देखना पड़ता है कि इसको髜ोफ्रनिया है है यह और कोई इसको मांसिक बीमारी है हो सकता है कि हमको पहले उसको चेक करना पड़ता है कि उसको medical condition कुछ है किया कोई बदन की शिकायत है कि उसके वज़े से उसको मानसिक लक्षन डिखाए दे रहे तो पहले हमको उसके blood test करना, urine test करना, कोई drugs लिये है किया उसके वज़े से भी हो सकता है कि कोई drugs लिये है, दवाई लिया है उसके वज़े से उसको ऐसे condition आ रही है, तो मानसिक लक्षन है इसका मतलब schizophrenia ऐसा नहीं है, उसको medical condition कुछ है कि शैरिक बीमारी है कि जिसके वज़े से मानसिक लक्षन है कि उनको देखना पड़ता है, सब test करने के बाद में, फिर हमको यह नतीजे पर आना पड़ता है कि यह schizophrenia है, हो सकता है कि कभी schizophrenia मतलब यो split personality है, है न, तो इसमें हो सकता है कि उसका mood एकदम high हो, या उसका mood down हो तो वो भी हमको देखना पड़ता है कि इसको affective disorder है, मतलब उनमाद है, या depression है, वो भी हो सकता है तो देखना पड़ता है, या फिर schizophrenia और mood इकटा है, मतलब schizo affective disorder है कि एक बार वो हमने देख लिया तो फिर diagnosis करना आसान हो जाता है, कि भी schizo affect disorder है, schizophenia है, drugs से है या कोई medical condition से है पांच साल के उपर के बच्चे को schizophenia हो सकता है, मगर किशोर रवस्ता के पहले schizophenia बहुत कम दिखाई देता है schizophenia में उसका वास्तविकता से समंद टूट जाता है, reality, unreality समस्तानी उसको कि क्या real है, क्या unreal है, hallucinations उसको आते है, मतलब ब्रह्म, पंचेंद्रिय जो है अपने है, तो उसके ब्रह्म होते है विचारों के ब्रह्म होते है, और उसके वज़े से उसके वास्तविकता से समंद टूट जाते है वो डरा हुआ इंसान हो जाता है, घबराय हुआ है, उल्जाय हुआ हुआ है इंसान लगता है एक तो वो वाइलन्ट हो जाएंगा, किसके उपर आक्रमन कर लेगा, हिंसा कर लेगा या फिर अकिला-किला रह जाता है, लोगों से तूट जाता है, कमरे माकेला बंद करके रख देता है खुद को किससे मिलता चुलता नहीं है, लोगों से बाचित नहीं करता या फिर कभी-कभी घंटों तक एक जग़ बैठ जाएगा फत्तर जैसा कड़क हो जाएगा घंटों तक हिलेगा भी नहीं डूलेगा भी नहीं तो ऐसे अलग-अलग उसके लक्षन दिखाई देते है एक यह है कि जितना जल्दी इसका डाइगनोसिसम कर सके उतना अच्छा है रिलेटिव्स ने यह देखना जरूरी है रिष्टनारों ने कि अपने घर के लोग जो लोग है स्पेशली बीस से तीस साल की उम्र में कुछ अजीब हो गरीब मतलब कोई ऐसे कुछ दिख रहे है कुछ लक्षन निन में कुछ गढ़ बढ़ हो रहा है अकेला-केला रह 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 arguably या कभी बहुत ज़ना चिर्चरा हो चुका है या कभी ज़्यादा हर्ष में आ रहा है या कोई डिप्रेस्ट हो रहा है या कभी भैक बेकी बाते करहा है ऐसा कुछ भी लक्षन होगे तो उसको पकड़ना चाहिए वह भीमारी को और तुरंद उसको डॉक्टर के पास में लेकर जाना चाहिए यह भीमारी का जितना इला जल्दी करेंगे उतना अच्छा है क्यूंकि उसको कहा जाता है मन का कैंसर इसमें वन त्याय एक ट्याय लोग जह भी को जाते हैं कंप्लिटली एक ट्याय लोग दवाय लेकर ठीक रहते हैं और एक त्याय लोग ठीक है नहीं होते तो ठीक कों नहीं होते जिनको जल्दी डॉक्टर के तरफ लेकर नहीं जा सकते या लेकर नहीं जाते बाहर का इलाज करते रहते नहीं ठीक है इस वहां विचितर हो चुका ऐसा बोलते रहते और खीचे जा रहे खीचे जा रहे उसमें फिर वो क्रॉनिक हो जाता है तो जल्दी से जल्दी जाला से जाला लोगों को शेर करो ताकि लोगों को मालूमात होना चाहिए कि बीमारी क्या है उसका इलाज होना जरूरी है आबादी के एक टका लोगों को इलाज होती रहती है उनकी जिन्दगी में तो जितनी जल्दी इस इसका मतलब जितना जल्दी इसका एलाश चुलो होता है उतना अच्छा है आपके ग्रूप के उपर शेर करो लाइक करो सब्सक्राइब करो बेल आइक उता है उसको पर क्लिक करो ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहली बार आपको आजाएंगे वीडियो देखन झालो है प्हली इसका एल. हां रूप कर लाइक नोट्यो चेक में लोटलो है